Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ rawa के uttapam, जो कि खाने में बहुत ही Soft और बहुत ही testy लगते हैं। ये वाला ब्रेकफास्ट बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा, तो एक बार ज़रूर ट्राई करना और फिर मुझे comment करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलो बिना टाइम वेस्ट के अपन ये रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपने को एक बाउल ले लेना है और बाउल में डाल देना है rawa मीन्स सूजी, और अभी इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, सूजी भीग जाए उतना ही पानी डालना है। और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सूजी और पानी आपस में एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये मैंने एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी ये इस स्टेप पे अपने को डाल देना है इसमें थोड़ा सा बेसन, और बेसन डाल के इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि लम्स नहीं रहे। और ये मेरे पास मिर्ची का थोड़ा अचार पड़ा था तो मैंने मैंने मिर्ची का अचार इसमें डाल दिए। आप चाहे तो मिर्ची भी डाल सकते हो। और फिर साथ में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, और फिर इन सबको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। देख सकते हो गाइस, एकदम अच्छे से मिक्स हो गया। तो अभी हम rawa को भीगने देंगे, पंद्रह मिनट तक रेस्ट करने देंगे। और ये पंद्रह मिनट हो गए, तो अभी मैंने इसमें डाल दिया tomato. तो tomato को छोटे टुकड़ों में कट कर लेना और फिर इसमें डाल देना, साथ में डाल देना हरा धनिया। हरा धनिया को भी कट करके इसमें डाल दिया और फिर मिक्स कर लिया। और ये मैंने डाल दिया banking soda, और फिर सोडा डाल के एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये बैटर हमारा हो गया रेडी। तो ये मैंने डोसा का पैन ले लिया, उस पर हम ऑयल ग्रीस कर देते हैं। और अभी इस पर हम बना देंगे डोसे जाए अब uttapam. तो डोसा के साइज़ छोटा बनाना है और थोड़ा सा मोटा साइज़ में रखना है लेयर। इसको भी हम ढककर पका लेंगे दो मिनट तक। और ये दो मिनट हो गया गाइस, देख सकते हो गाइस एकदम ऊपर से एकदम अच्छे से पक गया है। और इसके नीचे से कलर देख सकते हो कितना गोल्डन कलर जैसा आया है। तो इसको भी हम दो मिनट तक पका लेंगे। ढक्कन दे के ही पकाना है, इससे जल्दी पक जाएगा ये। और अभी हम इसको एकदम अच्छे से पलट लेते हैं। और ये मैंने पलट लेती हूँ। और इसका कलर देख सकते हो गाइस, एकदम अच्छे से पक गया और इसका कलर कितना अच्छा है, खाने में बहुत ही testy लगता है। Thank you.